अभी कुछ दिनों पहले हम लोग गए थे महाकालेश्वर मंदिर उज्जैन, तो वहाँ के दर्शन मैं आपको करा रही हूँ। साथ ही काल भैरव मंदिर भी है उज्जैन में, काफ़ी प्रसिद्ध है। उसके बाद इंदौर के जो खजराना गणेश मंदिर है उसके भी दर्शन आपको मैं कराने वाली हूँ इसी वीडियो में। और साथ ही इंदौर में एक जगह फेमस है छप्पन भोग करके, तो वहाँ पर भी हम लोग गए थे। तो पूरा वीडियो लास्ट तक ज़रूर से देखिएगा, थोड़ी थोड़ी झलकियाँ सबकी मैं शेयर करने वाली हूँ आपके साथ, और वीडियो पसंद आए तो शेयर ज़रूर से कीजिएगा। तो ये जो मैं दिखा रही हूँ आपको उज्जैन के महाकालेश्वर मंदिर के का बाहर का नज़ारा है, क्योंकि अंदर कैमरा अलाउ नहीं होता है तो हम अंदर का नहीं शूट कर पाते, तो बाहर का जो हम निकलते हैं ना दर्शन करके, तो वहाँ पर मैंने शूट किया, जो कि नज़ारा बहुत ही मस्त था। और शाम का वक्त था, पक्षी उड़ रहे थे, सूरज डूबने वाला था, तो ये बहुत प्यारा सा नज़ारा था, अच्छी हवा चल रही थी, तो मज़ा आया हमें यहाँ पे जाके। और अच्छे से, बहुत अच्छे से दर्शन भी हो गए थे हमारे। और उज्जैन जाए तो दर्शन ज़रूर से करें महाकालेश्वर के, और फैमिली के साथ तो मज़ा ही आ जाता है। कहीं भी जाओ परिवार के साथ जाओ ना तो मज़ा ही आ जाता है। मंदिर से बाहर निकलते वक्त कुछ इस तरह से ये रास्ता है बाहर निकलने का, और इतना बड़ा मंदिर है, अगर आप गए होंगे तो आपको पता होगा। और आप, आप में से कुछ लोग जो नहीं गए, जा पाए हैं, नहीं गए हैं अभी तक, तो प्लीज़ ज़रूर से जाइएगा। बहुत बहुत विशाल मंदिर है। ये देखिए मूर्ति कितनी मस्त लग रही थी, नहीं सेंटर में थी। फिर रात हो गई थी, हम गए थे काल भैरव मंदिर, वहाँ पर भी काफ़ी ज़्यादा भीड़ थी। और यहाँ पर आपको मतलब मैं तो सुनकर हैरानी हो गई थी, यहाँ पे प्रसाद में विस्की की बॉटल चढ़ाई जाती है काल भैरव बाबा को। तो ये सुनकर ना मैं तो हैरान हो गई थी। आ, लोगों को मैं देख रही थी हाथ में, मतलब जो टोकनी रहती है ना, उसमें फूलों के साथ साथ विस्की की बॉटल, तो मैं तो बहुत हैरान हो गई थी। हमने नहीं चढ़ाई थी एक्चुअली, मेरे हस्बैंड बोल रहे थे, लेकिन मैंने मना किया कि नहीं यार, ऐसे कैसे। मैंने जब देखा सबके हाथों में था तो मुझे लग रहा था यार ये कैसा है। तो मैंने फिर गूगल पे भी सर्च किया था कि हाँ सही में विस्की की बॉटल जो है वहाँ पे चढ़ाई जाती है प्रसाद के रूप में। और पंडित जी जो रहते हैं ना, आधी बॉटल मतलब बाबा को चढ़ाते हैं और आधी वापस से दे देते हैं। और यहाँ मैं आपको दिखा रही हूँ इंदौर के खजराना गणेश मंदिर, जो कि बहुत बहुत प्यारा है। वैसे मुझे गणेश जी से बहुत प्यार है, उनको मैं भाई मानती हूँ। और ये मंदिर ना इतना मुझे अच्छा लगा ना, मैं आपको क्या बताऊँ। तो यहाँ ना हम लोग दो बार गए थे। एक दिन जब हम पहुँचे थे तो शाम हो चुकी थी, लगभग पाँच बज चुका था, तो उस दिन तो हमने दर्शन किए ही थे। नेक्स्ट डे भी मॉर्निंग जब हम वापस निकल रहे थे इंदौर से इधर आने, घर आने के लिए, तब भी मॉर्निंग में फिर से हम लोग गए थे। तो उस दिन थोड़ी बारिश हो रही थी वहाँ पे, लेकिन बहुत मज़ा आया। तो दो बार मैंने दर्शन किए। और ये आपको दिखा रही हूँ जो मैं ये राखी बड़ी सी, और ये है हमारे बाबा खजराना के गणेश गणपति बप्पा, और इनको मैंने राखी भी चढ़ाई थी, क्योंकि जिस दिन मैं पहुँची थी ना वहाँ राखी वाला दिन था। और उन उनके मंदिर के आसपास भी छोटे छोटे मंदिर इस तरह से बने हुए। ये जो कलश आपको दिख रहा है ना, इसके अंदर दुर्गा माँ का मंदिर था, बहुत प्यारा था मंदिर। तो ये था पूरा मंदिर। यहाँ बाहर की तरफ से जो मतलब गणेश जी के दर्शन करके निकलो ना, तो ये छोटे छोटे मंदिर पूरे आ, पूरे आंगन में बने हुए। हर भगवान के, साईं बाबा का भी मंदिर थे, श्री राम जी भगवान जी के थे, हर मंदिर बना, शनि देव जी के मंदिर थे, हनुमान जी के मंदिर थे। तो बहुत सारे मंदिर छोटे छोटे बने हुए थे और इतना प्यारा मंदिर था ये खजराना गणेश मंदिर था। बहुत ज़्यादा भीड़ नहीं थी और यहाँ के पंडित जी भी ना सब बहुत अच्छे थे, अच्छे से पूजा करवाते हैं। कोई बिना दक्षिणा लिए उनका मतलब ये नहीं था कि दक्षिणा लेके ही पूजा करना है, बहुत अच्छे से पूजा करवाई और मुझे तो बहुत मज़ा आया इस मंदिर में। अगर आप भी इंदौर नहीं गए तो ज़रूर जाइएगा और इस मंदिर में ज़रूर जाइएगा। मंदिर के बाद हम लोग पहुँचे बहुत ही बड़े से मॉल में, जो कि इंदौर का फ़ेमस मॉल है, फिनिक्स मॉल। और ये बहुत बड़ा था, ये जो मॉल था ना बहुत बड़ा था। तो इसमें हमने लंच वगैरह किया, बहुत अच्छा था यहाँ का, मतलब खाना वाना भी बहुत अच्छा था, मज़ा आ गया था मुझे तो। तो थोड़े से झलकियाँ मैं आप सबके साथ इस मॉल की भी शेयर कर रही हूँ। तो इंदौर जाओ, दर्शन करो गणेश जी के, उसके बाद फिनिक्स मॉल भी ज़रूर से जाइएगा, मज़ा आएगा यहाँ पे। और यहाँ के बाथरूम में भी झूमर लगे थे, बाथरूम भी बहुत अच्छे थे यहाँ के। फिर शाम में हम लोग छप्पन भोग करके स्ट्रीट फूड है, पूरे मतलब ना छप्पन दुकानें हैं स्ट्रीट पे बनी हुई और पूरा स्ट्रीट पैक रहता है, वहाँ पे बैठने की कुर्सियाँ वगैरह से रहती हैं कि लोग बैठ के वहाँ पे खा सकते हैं। तो पूरा स्ट्रीट फूड है वहाँ पे। तो हमने भी चाट, फुल्कियाँ, ये वो सब मतलब खाए, एंजॉय किया, मज़ा आया। और यहाँ वीडियो में आप देख पा रहे होंगे दुकानों के ऊपर नंबर लिखे हुए हैं। तो यहाँ पे ना छप्पन दुकानें रहती हैं, मतलब दुकान हर दुकान का नंबर लिखा हुआ रहता है ऊपर में। यहाँ पे एक दुकान पे मुझे ये दिखा तवा आइसक्रीम जो बनती है ना, तो मैंने पहले भी आपके साथ ये शूट किया था या जब मैं वहाँ पे थी, तो फिर से मैं आपको दिखाती हूँ यहाँ पे तवा आइसक्रीम बनते हुए। तो मज़ा आया देख के, सामने से ऐसे शूट करो ना तो मज़ा ही आ जाता है एक्चुअली। तो काफ़ी अच्छा लगा और मुझे तो बहुत मज़ा आया उज्जैन और इंदौर जाके। आप भी ज़रूर जाइएगा जब भी आपका मन करे ना, तो ये दर्शन कीजिएगा। और फिर घूमने घामने की भी बहुत अच्छी अच्छी प्लेसेस है वहाँ पे, जैसे कि छप्पन भोग मैंने आपको बताई, इसमें भी हमें काफ़ी मज़ा आया। तो ये थी आइसक्रीम। और उसके बाद ना जब हम निकले वापस भोपाल से ट्रेन पकड़नी थी, हम एक्चुअली ट्रेन से गए थे, तो बीच में सीहोर पड़ता है जहाँ पे शिव जी का बहुत ही बढ़िया सा मंदिर है, तो वहाँ हम लोग गए। तो यहाँ से ना इंदौर भोपाल से हमारी ट्रेन थी, तो हम लोग इंदौर से भोपाल तक बाय रोड ही थे, टैक्सी कराई थी। और टैक्सी फिर बीच में हम लोग यहाँ पे पहुँचे थे सीहोर। आप ना गूगल पे सर्च कर लीजिएगा, सीहोर बहुत ही बड़ा यहाँ पे मंदिर था शिव जी का। और यहाँ पे बीच में सेंटर में आपको बड़ी सी पिंडी दिखेगी। और यहाँ पे ना मंदिर का भी काम यहाँ पे चल रहा है एक्चुअली। ये देखिए पिंडी आप देख पा रहे होंगे, शिव जी की पिंडी। और यहाँ पे ये जो है ना स्वयंभू पिंडी है जो सेंटर में ना, इसकी एक्चुअली पूजा होती है। वीडियो पसंद आया हो तो प्लीज़ शेयर ज़रूर से कीजिएगा। Thanks for watching.